हेलो हाइ नमस्ते सलाम आप सबको नवरातरी की धेसारी सुक काम ना है भाई आज सुवए-सुवह एक पुन्य का काम कियाँ मैंने और क्या है मैं आप कभी दिखाने वाला हूँ तो आज शुवए-सुबे एक वेश्टी वाला हमारे घर घुष गया और यह कुछ सामान हमने उससे खरीदा तो मैंने उसको उसका अगला कार खरीदने में थोड़ा सा हेल्प कर दिया तो आप सोच रहोंगे कि मेरा दिल इतना दरिया है जो मैं इतना हेल्प कर रहा हूँ वेस्टीज वालों को ऐसा कुछ नहीं है अरे वो बंदा लिटरली नीचे गिर के गिडगड़ा के रो रहा था साब ले लो साब ले लो क्या करता है अब सोचू साला हर मेने ये लोग कार कैसे खरीद रहे है बट फ्रांकली स्पिकिंग वेस्टीज के प्रॉड़क्ट्स इतने खराब नहीं है उसका रिव्यू बगड़ा बहुत अच्छा है हाँ इनका जो बेचने का तरीका है और जो जिस तरह से प्रमोट करते हैं उससे सिकायत है खेर चोड़िये आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाता हूँ Amazon और Flipkart में जो अभी offers चल रहे थे तो उसमें एक छोटा सा मोबाइल मुझे पसंद आ गया था तो मैंने सोचा क्यों ना ट्राइ किया जाए तो उस मोबाइल का मैं एक छोटा सा रिव्यू आपको देने वाला हूँ तो लेट्स स्टार्द अनबॉक्सिंग दुनिया की सारी खुशिया एक तरफ और मोबाइल अनबॉक्सिंग करने की खुशी एक तरफ तो यह रहा वो मोबाइल वाव बहुत ती लाइट वेट है और पीछे टेक्स्चर जो इन्होंने बना है वो भी एक लाचवाब हाथ में फीली नहीं हो रहा कि एक मोबाइल पकड़ाओ जो की बहुत अच्छी वात है और पीछे का टेक्स्चर देखके मुझे बहुत अच्छा लगा चलो इसको साइड में रखते हैं और देखते हैं साथ में और क्या मिला है यह कुछ रद्दी कागज और एक चार्जर केबल और बाही और कुछ नहीं है और कुछ उमीद भी मत करना आजकल लियारफोन चाहती ही नहीं सो फाइनल वर्डिक्ट मेरे तरफ से यह रहेगा कि अगर आप हेवी गेमर नहीं हो आपको सिर्फ इंटरनेट सर्फिंग करना पसंद है जैसे फेस्बूप ट्वीटर यूट्व वाट्स आप यह सब चला अच्छा है तो जैसे घर के कोई भी वुजूर्ग आदमी हो जादा गेमिंग वेमिंग नहीं करते तो उनको आप यह गिफ्ट कर सकते हो बाकि अगर आप एक यंग स्टर हो तो इससे कुछ उम्मीद मत रखना ममी पापा को यह अगर नाना नानी किसी को गिफ्ट करना है त सकते हो बहुत ही लाजवाब गिफ्ट रहेगा उनके लिए यह तो यह स्टॉक मोबाइल हमारे घर में पड़ा रहेगा जिसको जरूरत पड़ेगी वह यूज कर सकता है क्योंकि जो घर के भुजूर्ग रहते हैं उनको ज्यादा तर प्रायरेटी बेटरी रहता है और मोब अदरवाइस साथ हजार रुपे में इससे ज्यादा आपको कुछ नहीं मिल सकता तो उस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट मोबाइल यह रहेगा केमरा भी ठीक ठाक है तो इस वीडियो में बस इतना ही मैंने सोचा एक मोबाइल अन्बॉक्सिंग का वीडियो बना कि आपक अदरवाइस